हेलो नमस्ते कैसे हैं आप सभी आशा करती हूँ आप सभी मज़े में होंगे स्वास्त होंगे स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे देने आज सोमार और सुबर का टाइम हो रहा है भी तो बस अभी मैंने सोचा कि छट पे बहुं जादा दूलों गई थी तो जाड मेरी वापस आगई मैं अधर के और फिर देखते हैं किसी दिन अगर मौसम ठीक टाक रहा दूप कम होई तो जाके लगाओंगे बाकी तो अभी लगाने जैसे नहीं हालत कराब हो जाएगी दूप में और दो तिन दिन से मैं वीडियो नहीं डाल रही हूं क्योंकि मैं वीड मन नहीं होता बिना किसी रिजन के भी मतलब ऐसा लगता है कि कुछ ना करें मन को कुछ अच्छा नहीं लगता तो वैसा ही कुछ था मेरे साथ भी बहुत लोगों के साथ होता होगा कि बिना किसी रिजन के भी मतलब मन उदास हो जाता है और अंदर से एकदम मतलब sad वाली feeling आती है तो लगता है कि कुछ करे ही ना बस और किसी काम में मन नहीं लगना अच्छा नहीं लगना तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ अभी ठीक हूँ बस तो आज सोचा कि कुछ shoot कर लूँ क्योंगि इसमें फिर भी मन तो लगा रहता है वीडियो बनाने में तो चलिए आज बस थोड़ा बहुत जो भी है आप लोगों के साथ शेयर करूँगी तो बने रही है मेरे साथ मेरे व्लोग में तो यहाँ पे मैंने शुरू कर दी है डेस्टिंग और दो दिन से मैंने अच्छे से नहीं कर रही थी तो बस आज सुचा कि अच्छे से कर लूँ तो बस उसी में लगी हुई हूँ और अभी नाष्टा बनाया नहीं है यह सब करने के बाद ही नाष्टा बनाऊंगी और यह तो डेली का ही काम है डेस्टिंग का क्योंकि डस्त बहुत जादा है तो करना ही होता है बट दो दिन से मन नहीं लग रहा था किसी चीज में तो मैंने अच्छे से नहीं की थी तो चली है आज अच्छे से कर लेते हैं और ये देखिए मेरी टाइनिंग टेबल जो हमेसे भरी रहती है जितना भी इसको खाली करके सा करती हूं वापस थोड़ी देर में देखती हूं तो वैसे ही भर जाती है और यहां पर बुक्स वगरा बच्चों की कॉपी और मैडिसेन के बॉक्स सब यहीं पर रखते हैं तो थोड़ी देर के बाद जैसे का तैसा हो जाता है तो खिलाल अभी तो क्लीन कर देती हूं कर देखते हैं तो यहां पर बस मैंने पुरे घर का जाड़ू भी लगा लिया है और यह बाहर आ गई हूं पोस्त में थोड़ा वहां का भी लगा देती हूं और बस यह जो बटन अगर है बार बार हाथ लगने की वज़े से गंदे हो जाते हैं हॉल के बटन तो आज सोचा इसको प्लेन कर दूं तो अंदर की डस्टिंग करने के बाद अपी आ गई हूं किचन में और देखिए किचन मेरा फुरा यसे पहरा हुआ है क्योंकि रात में मेरी कजन लोगा गयते तो चाय वगर अबनाई थी तो यह पुरा अभी रात को कुछ साफ ने किया लेट हो गया था तो बस अभी सब क्लीन करूंगी उसके बाद अपने लिए और बेटे के लिए नाश्ता बनाऊगी और देखे यह शेर हो आगया है भाई नाश्ते के लिए तो अभी नाश्ता तो मैंने बनाया नहीं है अपने लिए तो इसको विस्केटी दे रहेती हूं खिलाल शेरू तो यहां पे मैंने बस कीचेन क्लीन कर दिया है लब खीना बनाने लाएक पूरा क्योंकि बहरा हुआ था। अभी ग्लास, कप, वाटल, मंदेर के भरतन सब मैंने दोली हैं, बस अब बनाऊंगी नाष्टा, तो आज नाष्टे में तो सिंपल ही है, चाय पराठा, हम लोग जादा चाय पराठा ही मतलब पसंद करते हैं नाष्टे में, अच्छा लगता है चाय पराठा, सुबह से क्यों करने के बाद आ गई हूँ अब किच्छन में, दोपर के खाने की तैयारी कर रही हूँ, तो आज खाने में बन रहा है दहीकडी और रोटी बनाऊंगी, और साथी साथ एक सबसी और बनाऊंगी, उसकी रेसपी आप लोग के साँझे शेयर करूंगी, और दहीकडी की रेसप करके और दल के रख दिया था प्रेज में तो आज थोड़ा बस सुखे मसाले डाल के इसको मैं सेख लूँगी और ये बनने के बाद बहुती टेस्टी लग रहा था उतलब जो सब्जी बनाई थी उससे भी ज्यादा टेस्टी लग रहा था तो आप लोग एक बार जरू ट्रा पर फिर भी बहुत ही अच्छा लग रहा था और ये बस मेरी कडी भी यहां पर रेडी हो गई है तो इसमें बजी डाल देती हूँ अध्यी वाली बनाई है कडी तो रेडी हो चुका है हमारा यहां पर लंच और आज मैंने बनाई है दाही कडी तो और थोड़ा सा कटाल प्रेज में रख दिया था तो आज थोड़ा सा फ्राइर किया है अलग तरीके से तो इसकी रेसिपी मैंने शेयर करी है तो देखिए आप लोग मेरा यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए